वा वा कितना स्वादिष्ट मास है आज तो मज़ा ही आ गया अगर रो जाना मुझे इतना ही स्वादिष्ट मास मिल जाए करे तो फिर तो मेरे मज़े ही मज़े हैं चीलांटी प्लीज मेरे भाई को चोड़ दो अगर मम्मा को पता चल गया तो वो मुझे बहुत टाटेंगी वो भाई को मेरी जिम्मेदारी पर चोड़ कर गई थी प्लीज उसे चोड़ दो मेरे बच्चो अब तुम दोनों बड़े हो गई हो तो मुझे तुमारे लिए जल्दी से एक मजबूस सा पक्का सा लकडियों का घर बनाना होगा लेकिन ममा हम इस गोंसले में भी तो रह सकते हैं न तो फिर आप इतनी मेहनत करके लकडियों का घर बनाने के लिए क्यों कह रही हो मेरी जान मेरे बच्चो मुझे डर है कि अगर हमारे घर का भोजन खतम हो गया तो मैं आपको अकेले छोड़ कर भोजन लेने कैसे जाऊंगी मगर ममा हम उस लकडि के घर में भी तो अकेले ही होंगे न मेरे बच्चों तुम लकडी के घर में सुरचित रहोगे क्योंकि मैं उसमें एक मजबूत दरवाजा लगांगी ये कहकर चिडिया अपने बच्चों के लिए पक्का लकडियों का घर बनाती है कुछी देर में उसका घर बनकर तैयार हो जाता है तब उसके बच्चे बहुत खुस होते हैं फिर रानु चिडिया बोजन लेने चली जाती है रानु चिडिया को जिस बात का डरता वही हुगा चिडिया दाना ढूरने के लिए जाती है लेकिन उसे कहीं भी दाना नहीं मिलता उसे दाना ढूरते ढूरते साम हो जाती है तब वो खाली हाती अपने घ़र लोटाती है ममा, ममा क्या आज आप हमारे लिए दाना नहीं लाई नहीं मेरे बच्चो आज मुझे करीब करीब तक भी दाना नहीं मिला कल मैं अपने बच्चो के लिए दूर दूर तक दाना ढूणने जाऊंगी सुबा हो जाती है तब दूसरे दिन मम्मा अपने बच्चों से कहती है बच्चों मैं आज भोजन लेने दूर तक जाऊंगी तो देड़ से घर आऊंगी तुम दरबाजा अच्छे से बंद कर लेना और जब तक मैं बापिस ना आजाऊं तुम दरबाजा मत खोलना मम्मा जब आप घर आऊँगी तो हमें कैसे बता चलेगा बच्चों जब मैं यहां आऊंगी तो आप दोनों से पूछूंगी कि आप दोनों मैंसे बड़ा कौन है गुडिया या फिर कुकु मम्मा मम्मा मैं कहूंगी गुडिया हाँ हाँ मेरी बच्ची तुम बड़ी सयानी हो फिर तुम दर्बाजा खोल देना फिर चिडिया बेफिकर होकर बोजन ढूनने के लिए निकल जाती है और गुडिया दर्बाजा बंद करके अपने चोटे भाई कूकू के पास बैठ जाती है चिडिया आज सागर बाले जंगल की तरफ बोजन ढूनने जाती है वो बहुत दूर तक जाती है जहां उसे तरा-तरा के फल मिल जाते हैं मैंने अच्चा किया कि मैंने अपने बच्चों के लिए पक्का मजबुत घर बना दिया अब मैं उनके लिए मीटे मीटे फल ले कर जाए करूंगी चिडिया बहन आज आपको पहली बार इस दिसा में देखा है आप कहां से आई हो तोते भाईया मैं पहाडो बाले जंगल से आई हूँ और इस दिसा में मैं पहली बार आई हूँ अपने बच्चों के लिए भोजन लेने आई हूँ फिर चिडिया वहां से अपने बच्चों के लिए मीटे फल ले कर घर की तरह पाती है जब वो घर आती है तो दरवाजे पर आकर अपने बच्चों से कहती है मेरे प्यारे बच्चो तुम दोनों में से बड़ा कौन देदी मम्मा आ गई मम्मा आ गई मम्मा देदी बड़ी है गुडिया फिर गुडिया चिडिया दरबाजा खोल देती है और रानु चिडिया घर के अंदर आ जाती है देखो तो बच्चो आज मैं अपने बच्चो के लिए क्या लेकर आई हूँ मीटे फल आज हम मीटे फल खाएंगे हाँ बच्चो आज जहां मैं गई थी वहां बहुत सारे मीटे फल थे अब मैं रोजाना अपने बच्चो के लिए मीटे फल लेकर आई करूंगी फिर बो तीनों मीटे फल खाते हैं चिडिया की जिन्दिकी अब आसान हो गई थी वो रोजाना उसी जगा पड़ जाती और वहां से मीटे फल लेकर बापिस आती मेरे प्यारे बच्चो तुम दोनों मैंसे बड़ा कौन बो दुष्ट कालुकवा छिपकर ये सब देख रहा था गुडिया दरबाजा खोल देती है मम्मा चिडिया अंदर आ जाती है अच्चा तो अब समझा मैं कि ये बोलने पर दरबाजा खोल जाता है कि बच्चो तुम दोनों मैंसे बड़ा कौन अब तो मेरी चिल्दी की दाबत होगी दाबत इन दोनों छोटे छोटे बच्चो की ये कहकर वो कालुकवा भागा भागा चिल के पास आता है दो बच्चे चिल्दी मैं आपको खाने के लिए दो बच्चे दूँगा दो बच्चे तो जल्दी बताओ कालू कव्वे कहा हैं वो दो बच्चे मैं अभी बताता हूँ मगर चील्दी बदले में आप मुझे क्या दोगी दोस्ती बदले में मैं तुमसे दोस्ती करूंगी और जो भी पच्ची तुमसे लड़ाई करेगा मैं उसे जान से मार दूंगी तो कव्वा तो पहले ही चील्दी से गहरे संबंद बनाना चाहता था इसलिए वो चील्दी से कहता है तो फिर आज से ही आप अपनी चोंच पहनी कर लो जब कल चिडिया भोजन लेने जाएगी तब मैं आपको खिलाऊंगा दो बच्चे छोटे छोटे मगर कव्वे चिडिया के घर का दरवाजा तो अंदर से बंद होगा ना बो सब आप मुझ पर छोड़ दो मैं आपका दरवाजा खुलवा दूँगा फिर अपनी योजना के अनुसर जब चिडिया भोजन लेने चली जाती है तो कालू कव्व चील को लेकर चिडिया के घर के बाहर आता है और उसके दरवाजे पर आकर कहता है मेरे प्यारे बच्चों तुम दोनों मैंसे बड़ा कौन मम्मा आ गई मम्मा आ गई मम्मा मैं बड़ी हूँ गुडिया फिर गुडिया दरवाजा खोल देती है और वो अंदर आ जाते हैं गुडिया को तो पता ही नहीं चलता कि वो किसकी अबाज थी क्योंकि कव्वे ने तो अपनी अबाज बदल ली थी ये क्या तुम दोनों तो मेरी मम्मा नहीं हो फिर तुम दोनों यहां क्यों आए हो वारे कालू आज तो तुमने कमाल कर दिया और आज मेरा दिल खुस कर दिया चिल्दी अब आप अपना सिकार अच्छे से कर लेना अच्छा तो अब मैं चलता हूँ गोरी मेरा इंतिजार कर रही होगी यह कैकर वो कालू कवा वहां से चला जाता है तब चिल उन दोनों बच्चों से कहती है यह क्या चिल्दी यह तुम दोनों मुझे देखकर डर क्यों नहीं रहे हो और नहीं तुम रो रहे हो तुम नाहीं चिला रहे हो क्या बात है मुझे बताओ और तुम खुस क्यों नजरा रहे हो चिल आंटी हम दोनों भाई बहन किसी से डरते नहीं है और अगर तुम हमें खाओगी तो तुम भी हमारे साथी मर जाओगी ये सुनकर तो बोचिल कापी ज़्यादा घवरा जाती है और वो कहती है चोटी चड़िया मैं तो मास खोर हूँ तो फिर भला में तुमें खाकर क्यों मरूंगी क्योंकि हम दोनों भाई बहन को कैंसर की बीमारी है अगर जो कोई भी हमें खाएगा वो भी हमारे साथी मर जाएगा वो कवव अंकल तो आपको मारना चाहते है तबी तो वो आपको हमारे पास लेकर आयते ताकि आप हमें खाकर मर जाओ अच्छा तो अब मैं समझी की वो कवा मेरा दुस्मन है और वो मुझे मारना चाहता है तब ही वो चूना लगा कर मुझे यहां से भाग गया है आज मैं उसे नहीं छोड़ूंगी अभी बताती हूँ जाकर ये कहकर वो चील वहां से चली जाती है थोड़ी देर बाद रानू घार आ जाती है तब गुड़िया अपनी ममा को सारी बात बताती है जिससे सुनकर रानू कहती है चाप बास मेरी बच्ची मेरी बहादर बच्ची तुमने अच्चा किया जो तुमने उस बेवकूप चील को बेवकूप बना कर भगा दिया फिर इस तरह रानू अपने दोनों बच्चों के साथ खुसी खुसी रहने लगती है चिड़िया ये क्या एक नहीं दो नहीं तुमने मेरी सारी आइस क्रीम खराब कर दी ये सब कैसे हुआ जल्दी मुझे बताओ वो कालू अंकल में किसी जरूरी काम से घर आई थी तब ही अच्चानक से ये आईस क्रीम का डबा नीचे गिर गया और ये आईस क्रीम फैल कर खराब हो गई क्रप्या करके आप मुझे माफ कर दो आगे से ऐसा कभी नहीं होगा मिठू तोते बेटे मैं आईस क्रीम लेकर आ गई हूँ तुम जल्दी से इन्हें ले लो दादी आज मेरे घर कुछ महमान आने बाले हैं तो दस आईस क्रीम जादा दे दे ना फिर पारुचडिया आईस क्रीम तोते को दे देती है और वहां से चली जाती है कुछी देर में उसकी सारी आईस क्रीम बिख जाती है तब वो पैसे लेकर अपने माले कालु कव्वे के पास जाती है सुनो कालू कववे अब तो मेरे पैसे बढ़ा दो इतने पैसों से मेरे घर का गुजारा अच्छे से नहीं हो पाता है दादी मेरी आईस क्रीम आप सिर्फ मेरे गिराकों तक पहुँचाती हो और बाकी आईस क्रीम तो मेरी होती है तो मैं तुम्हें ये सो रुपे सही तो दे रहा हूँ इस से जादा मैं तुम्हें नहीं दे पाऊंगा ठीक है कालू कववे तो तुम मुझे मेरे सो रुपे दे दो फिर कालू कवा पारुचडिया को सौ रुपे दे देता है वो उन पैसों को लेकर सबजी मंडी चली जाती है बहुत दिन हो गए हैं मेरी बच्चियों को सूकी रोटी खाती हुए आज मैं उनके लिए सबजी खरीद लेती हूँ अगर सबजी से रोटी खाएंगी तो खोश हो जाएंगी फिर वो दादी सबजी बाले से सबजी खरीदी रही थी कि तब उसे चक्कर आ जाती है और वो वहीं गिर जाती है तब वो सबजी बाला कबूतर उसे उसके घर तक पहुँचाता है दादी जी आपके घर में कोई और नहीं है जो आपको सबजी लेने भेज दिया कबूतर तुमारा बहुत बहुत धन्या बाद मुझे मेरे घर तक छोड़ने के लिए अब इस बुढ़ापे में तो ऐसी चकरकर तो आई जाते हैं तुम अब अपने घर जाएगे फिर बो कबूतर वहां से चला जाता है अब पारुच्डिया की तवियत और भी ज़्यादा खराब हो जाती है और बो अपने घोंसले से भी उट नहीं पाती है ऐसे ही कुजन बीट जाते हैं और पारुच्डिया की मौत हो जाती है उसकी मौत के बाद तो दौनों बेटियां केली रह जाती है देदी पहले पापा हमें छोड़ कर चले गए और अब तो ममा भी देदी क्या हम ऐसे ही सारी जिन्दे की अनात बन के गुजारेंगे गुडिया मेरी चोटी बेहन आज के बाद तो मैसा कभी मत कहना मैं हूना मैं तुम्हारी बड़ी बेहन हूँ मैं तुम्हें चोड़ कर कभी नहीं जाऊंगी फिर ऐसे बाते करके बो दोनों सो जाती है अगली सुबह रानुच्डिया अपने आप से कहती है मुझे अब तो काम की तलास में जाना होगा वरना मेरी बेहन गुडिया क्या खाएगी यह कहकर रानुच्डिया काम की तलास में चली जाती है वो तोते के घर जाकर कहती है तोते अंकल मुझे घर का कोई काम दे दीजिए मैं सब कर लूगी नहीं नहीं बेटी तुम जाओ यहां से मैं छोटे बच्चों से काम नहीं करवाता तोते अंकल आप मुझे काम के बदले पैसे मत देना बस थोड़ा सा खाने को भोजन दे देना यह सुनकर तोते को रानू पर दया आजाती है और वो घर का बच्चा हुआ थोड़ा भोजन उसे दे देता है और उससे कहता है रानू बेटी तुम यह भोजन ले जाओ पर मैं तुमसे काम नहीं करवा सकता फिर रानू बो भोजन घर ले आती है और अपनी बेहन को खिला देती है तब रानू कहती है मुझे कोई न कोई काम तो खोज नहीं होगा आकिर ऐसा कब तक चलेगा फिर रानू को अपनी मा के याद आती है कि उसकी मा आईस क्रिम बेचा करती थी ये सोच कर वो कालू कव्वे की तरब जाती है कालू अंकल जी आप क्रप्या करके मुझे आईस क्रिम बेचने का काम दे दो मैं पूरे ध्यान से आईस क्रिम बेचूंगी हाँ मैं तुझे काम तो दे दूँगा पर याद रखना अगर एक भी आईस क्रिम खराब हुई तो मैं तेरे पूरे दिन के पैसे काटूंगा नई नई कालू अंकल मैं आपका काम पूरे ध्यान से करूँगी और एक भी आईस क्रीम खराब नहीं करूँगी बस आप मुझे आईस क्रीम बेचने का काम दे दो मुझे काम की बहुत जरूरत है ठीक है तो तुम ये आइस क्रीम इस पते पर पहुँचा दो और एक भी आइस क्रीम की गड़बर नहीं होनी चाहिए दियान रखना अब जाओ फिर कालू कववा उसे आइस क्रीम दे देता है रानू चिडिया खुसी खुसी बो आइस क्रीम लेकर उन्हें उस पते पर देने के लिए निकल जाती है और बो आइस क्रीम लाकर कालू के पते पर दे देती है साम को बो कालू कववे के पास बापिस आती है बहुत अच्छा रानू तुमने अच्छा काम किया है ये लू अपने आज के सो रुपे और हाँ कल जरा जल्दी काम पर आ जाना बो रानू तो बहुत खुश थी कि अब उसे काम मिल गया है वो रोजाना आईस्क्रीम बेचने के लिए आ जाती है और उन्हें कालू के पते पर पहुँचा देती है एक दिन वो आईस्क्रीम बेचने जा रही थी कि तब यूसे अपनी बेहन का खयाल आता है ये क्या आज मैं अपनी बेहन को दवाई देना तो भूले गई मैं अभी जाकर उसे दवाई दे कर आती हूँ नहीं तो उसका बुखार नहीं उत्रेगा फिर रानुचिडिया वो सारी आईस्क्रीम लेकर जल्दी से अपने घार आती है वो बहुत तेज उड़ रही थी और जल्दी अपने घार आ जाती है तब ही उसके सर से वो आईस्क्रीम का डब्बा नीचे गर जाता है और सारी आईस्क्रीम नीचे फैल जाती है ये भगबान ये सब क्या हो गया अब मैं कालू अंकल को क्या जवाब दूँगी ये सारी आईस क्रीम तो नीचे गिर कर खराब हो गई देदी आप चुप हो जाएए आपने ये आईस क्रीम जान बूच कर थोड़ी न जमीन पर गिराई है गुडिया कालू अंकल ने मुझसे पहले कहा था कि अगर उनकी एक भी आईस क्रीम घराब हो गई तो वो मेरे सारे पैसे काट लेंगे लेकिन अब तो सारी आईस क्रीम घराब हो गई है क्या बात है आज तो छोटी चिड़िया को बहुत देर हो गई कहीं ऐसा तो नहीं कि वो मेरी आइसक्रीम लेकर अपने घर जाकर बैट गई हो मैं उसके घर जाकर देखता हूँ ये कहकर वो कालू को अब घर आता है और वहाँ चिडिया के घर पर सारी आइसक्रीम जमीन पर पड़ी हुई देखकर वो कहता है चिडिया ये क्या एक नहीं दो नहीं तुमने मेरी सारी आईस्क्रीम खराब कर दी ये सब कैसे हुआ जल्दी मुझे बताओ वो कालू अंकल में किसी जरूरी काम से घर आई थी तब ही अचानक से ये आईसे कर डबा नीचे गिर गया और ये आईस्क्रीम फैल कर खराब हो गई क्राप्या करके आप मुझे माप कर दो आगे से ऐसा कभी नई होगा क्या कहा मैं तुझे माफ कर दू तूने मेरी पूरी पचास आईस्क्रिम खराप की है अब तुझे इसकी भरपाई तो करनी होगी और वो है कि तू पूरे पचास दिन मेरे यहां फिरी काम करेगी नई नई कालू अंकल ऐसा नय मत करो मैं पचास दिन तक अपनी बेहन को क्या खिलाऊंगी और मैं क्या खाऊंगी यह समय कुछ नहीं जानता कल से काम पर आ जाना नहीं तो मैं अपने नुकसान की भरपाई कराना अच्छे से जानता हूं यह कहकर बो कालू कवा वहां से चला जाता है और बो रानू तो बहुत परिसान हो जाती है और बो उदास मन से सो जाती है तब भी रानू के सपने में रात को कुछ आता है तब वो दौनों बेहने सुबा उटकर अपने खेत पर आती हैं तो देखती हैं कि उनका पूरा केत आइसक्रीम से भरा हुआ था ये देख कर रानू कहती है गुडिया इस खेत में सच में इतनी सारी आईस क्रीम है या फिर मैं कोई सपना देख रही हूँ नई दीदी ये सपना नई है ये सच है यहाँ पर सच में आईस क्रीम है दीदी अब आप पिल्कुल भी उस कालू के या काम पर मत जाना आदम इनी आईस्क्रीम को बेच कर अपना गुजारा करेंगे हाँ गुडिया तुम एकदम ठीक कहती हो अब हम ऐसा ही करेंगे फिर इस तरह बो दोनों बहने आईस्क्रीम बेच कर खुसी खुसी रहने लगती है चिडिया तोता कबूतर घर की तलास में बैटे हुए थे तब भी उनकी नजर एक घर पर पड़ती है और वो तीनों वहां आकर उसका दरवाजा खट खट आते हैं तब भी उस घर के अंदर से कालू कौवा और गोरी कौवी निकलते हैं और फिर कालू कौवा और गोरी कौवी उन तीनों पच्ची को एक कच्चा सा कमजोर सा घर रहने के लिए दे देते हैं ये सुनकर वो तीनों पच्ची पहले तो अपने मन में सोचते हैं और फिर बाद में हां कर देते हैं और उस घर में जाकर रहने लगते हैं वहीं दूसरी तरफ कालू कौवा और गोरी कौवी अपने घर के अंदर सो रहे होते हैं तब भी रात को अचानक से तेज बारिश सुरू हो जाती है और तेज तूफान भी आ जाता है जिस बजे से उनका घर नीचे गिर जाता है और बो दोनों उस घर के नीचे दब कर मर जाते हैं वो पच्ची दूसरे जंगल से आये थे और उन्हें सागर की दिसा में जाना था लेकिन वो आराम करने के लिए एक पिड़ पर बैठ जाते हैं चिड़िया मैं तो अब बहुत ठक गया हूँ मुझसे तो उड़ा भी नहीं जा रहा हम सब बहुत ठके हुए हैं लेकिन हमें सफर तो करना ही पड़ेगा क्योंकि हम इस अंजन जंगल में रात कैसे गुजारेंगे तब ही तोते की नजर सामने एक घर पर पड़ती है दोस्तों बो देखो सामने एक घर है हम वहाँ चलते हैं आज की रात वहाँ गुजार लेते हैं और फिर अगले दिन अपना सफर शुरू कर देंगे ना जाने वो घर किस पच्ची का है एक भो हमें आसरा देगा क्या अपने घर में हम एक बार जाकर देख लेते हैं ऐसा भी तो हो सकता है कि वो पच्ची दयालू हो और एक रात हमें अपने घर में रहने दे फिर बो तीनों उस घर के पास आते हैं और कबूतर दरवाजे पर दस्तक देता है लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आती कबूतर फिर से दस्तक देता है इस घर में तो कोई भी पच्ची नहीं है वो देखो सामने दो और भी घर है मुझे तो लगता है कि यहाँ पर कोई पच्ची रहते हैं और वो इस समय भोजल लेने गए होंगे वो अभी ऐसे बाते करी रहे थे कि तब ही वहाँ एक कौवा और एक कौवी आ जाती है अरे क्या जहाक रहे हो तुम हमारे घर में कुछ नहीं कुछ नहीं बहन जी हम परावासी पच्ची हैं सागर की दिसाम में जा रहे थे हम ठक गयते उड़ते उड़ते और फिर हमने ये घर देखा तो हम यहाँ आ गए आज की रात आप हम सबको अपने घर में रख लो तो आपकी बड़ी क्रपा होगी लेकिन अगर हम तुमें बने बनाई घर दे दे तो कैसा लगेगा तुमें ये सुनकर तो बो तीनों हैरान हो जाते हैं क्या क्या मतलब हम समझे नहीं आपकी बात बात ये है कि वो जो सामने दोगर खाली हैं उनमें पहले कुछ पच्ची रहते थे लेकिन अब वो चले गए हैं तो अब वो घर हमारे कबजे में हैं अरे आप तो बहुत अच्चे पच्ची हैं बस ऐसी दूसरे पच्ची कहते रहते हैं कि कवे बहुत बुरे होते हैं सब जूट बोलते रहते हैं लेकिन पहले तुम मेरी एक बात सुन लो बदले में तुमें उन धरों का किराया देना होगा हमें क्या किराया कितना किराया देना होगा हमें पुछ जादा नहीं बस तीन दाने हर रोज एक घर के बदले में ये सुनकर तो उन तीनों पच्चियों की आंके खुली की खुली रह जाती हैं लेकिन वो तीनों पच्ची बहुत तके हुए थे और रात भी बहुत हो चुकी थी इसलिए कबुतर उन दोनों पच्चीों से पूचे बगेरी ऐसा कहता है हमें मनजूर है हम कल से आपको चाबलों के तीन दाने ला दिया करेंगे कबुतर ऐसा कैसे होगा हम कर लेंगे चिडिया बस कुछ दिनों तक हम यही रह लेते हैं तब तक हमारे जंगल का मौसम भी ठीक हो जाएगा फिर हम सागर की दिसा की तरफ जाने की बजाए अपने जंगल की तरफ ही वापस हो जाएंगे चिडिया और तोते को भी कबुतर की बात अच्छी लगती है जल्दी जल्दी बताओ हमें और भी काम है ठीक है बहन जी हमें सुईकार है तो फिर जाओ आएसे तुम इन दोनों घरों में रह सकते हो और फिर तोता कबुतर और चिडिया वहाँ से चले जाते हैं लो भई कालू कल से भोजन की जिन्ता भी खतम हुई मुफ्त में भोजन मिल जाया करेगा हमें तो लेकिन गोरी तुम तो जानती हो कि बो घर कितने कमजोर है अगर उन पच्छीों के उपर गिर गए तो तो मेरे कौन सी रिस्तिदार है वो पच्छी चत गिरे तो गिर जाये लेकिन जब तक जिन्दा है तब तक तो मुफ्त में चावल मिलेंगे और फिर रात हो जाती है और वो दोनों सो जाते हैं वहीं दूसरी तरफ चिडिया तोता और कबुतर इस बास से अंजान थे कि वो घर बहुत कमजोर है साइद इसी बजा से बुलबुल वो घर चोड़कर दूसरे जंगल चली गई थी कबुतर भाया अच्छा हुआ कि डील इतनी भी महंगी नहीं है हम साम को आते समय एक एक दाना चावल का ले आया करेंगे बस कुछी तुनों की तो बात है हम कुछ दुनों तक इस किराय के घर में रह लेते हैं फिर बापस अपने जंगल की तरफ चले जाएंगे और फिर वो तीनों सो जाते हैं और दूसरे दिन गोरी को भी सुबा सुबाई उनके पास आ जाती है पराबासियों कैसा लगा ये घर बहन जी बहुत अच्चा है किराया भी कुछ ज़्यादा नहीं है ऐसा करना सामसे पहले हमारे घर पर हमारा किराया पहुँचा देना क्योंकि आज हम तो भोजन लेने नहीं जाएंगे चिंता ना करो गोरी बेहन हम पच्ची जवान की पक्के हैं सामसे पहले ही आपका भोजन आपकी घर पहुँचा देंगे और फिर गोरी वहां से चली जाती है दोस्तों चलो देखते हैं हमें इस जंगल में खाने के लिए क्या क्या मिलता है फिर बोतीनों वहां से चले जाते हैं कालू कवा और गोरी कवा भी घर की बहर बैटे मजे कर रहे थे तब भी वहां एक पच्ची आता है मैं बातलो का संदेश लेकर आया हूँ मैं पहले भी आया था कि आज रात बहुत तेज बारिस आएगी और बारिस के साथ साथ तूफान भी आएगा इसलिए बहतर यही है कि आप सब दूसरे जंगल चले जाओ कहीं ऐसा नहो कि तूफान के साथ साथ आप सब भी मारे जाओ पच्छी जी सब चले गए हैं यहां से इस जंगल में हमारे सिबाई और कोई भी नहीं है लेकिन तुम्हें भी चले जाना चाहिए पच्छी जी आप चिंता ना करो हमारा घर बहुती मजबूत लकडियों से बना हुआ है कितना भी तूफान या कुछ भी आए हमारा घर नहीं टूटेगा वो ऐसे बाते करी रहे थे कि तब ही वहां कबूतर भी आ जाता है लो जी कव्य और कव्य आपका किराया कव्य तुम तो कह रहते कि यहां पर और कोई पच्ची नहीं है सिर्फ हमी है सब चले गए हैं यहां से लेकिन यह कव्य तर यहां कैसे आ गया यह पराबासी हैं और यह बुलबुल वाले घर में किराय पर रह रहे हैं क्योंकि जब बुलबुल गई थी तो बो अपने घर हमें दे कर गई थी अब मैं जाता हूँ मेरे दोस्त मेरा इंतजार कर रहे होंगे और फिर बो कव्य तर वहां से चला जाता है बो घर तो बहुत कमजोर है और तुमने लालच किया और तुमने मासुम पच्चियों को बताई नहीं यह बात पच्ची तुम जाओ हम देख लेंगे जो होगा और फिर बो पच्ची वहां से चला जाता है गोरी कहीं यह पच्ची बताना दे उन्हें यह बात इतना भी समय नहीं है सबको अपने अपने कामों की पड़ी है तुम भोजन खाओ और छोड़ो उन चोटे पच्चीओं को बो पच्ची थोड़ा दूर जाता है तो उसके मन में एक बिचार आता है इन कवों ने उन विचारे पच्चियों को ये बात नहीं बताई कि बो घर बहुत कमजोर है मुझे उनको जाकर ये बात बतानी होगी अगर मैंने नहीं बताई तो भगवान मुझे माफ नहीं करेंगे और फिर ये सोचकर बो पच्ची उन पच्चियों के पास आता है और दर्वाजा खुलवाता है दर्वाजा खोलो दर्वाजा खोलो पच्ची मेरे पास समय बहुत कम है क्या बात है पच्ची दर्वाजा तो खुलाई था मैं मौसम का संदेश लेकर आया था आज रात इस जंगल में बहुत तेश तूफान आने बाला है इसलिए इस जंगल के सभी 25 जंगल को छोड़ कर चले गए है लेकिन 25 जी कौवा और कौवी तो इसी जंगल में रहते हैं और उन्होंने हमें ये घर किराय पर दिया है मेरी बात माल लो ये घर बुलबुल का था और ये घर बहुत कमजोर है इसलिए बुलबुल इस घर को छोड़ कर चली गई है और वो कवे तो है इलालची उनका घर तो मजबूत है इसलिए बो दोनों यहां से नहीं गए लेकिन अब हम कहां जाएंगे इस समय तुम तीनों मेरे साथ चलो आज रात तुम तीनों मेरे साथ रुख जाना और फिर सुबह होते ही अपना कहीं पर बंदोवस्त कर लेना और फिर बो तीनों उस पच्ची की बात माल लेते हैं और उसके साथ चले जाते हैं कालू जी कल से किराया कुछ जादा ना कर दे मेरा तो तीन चावलों के दानों से पेटी नहीं भरा हमारा घर तो बहुत मजबूत है और आज तो तुफाम भी आने बाला है वो घर तो इतने कमजोर हैं कि थोड़ी सी हावा में गिर जाएंगे कौवा और कौवी ये नहीं जानते थे कि वो तीनों पच्ची तो उस पच्ची के साथ वहां से चले गए हैं वो तो उस घर में है ही नहीं मरते हैं तो मरे हमें क्या लेकिन अगर बच गए तो कल से पूरे दस दाने लुंगी में और पिर रात गहरी हो जाती है और दोनों सो जाते हैं आदी रात को काले काले बादल चा जाते हैं और तेज तूफान आ जाता है तेज तूफान के साथ सा तेज बारिस भी सुरू हो जाती है कौवे का घर था तो बहुत मजबूत पर सायद उन्हें उनके कर्मों की सजा मिलनी थी और तबी तेज तूफान के कारड कालू कौवा का घर नीचे गिर जाता है और बो दोनों अपने लालच की बज़े से उस घर के नीचे दब कर मर जाते हैं और तो कोई भी पच्चे उस जंगल में नहीं था क्योंकि सब भी तेज तूफान के डर से उस जंगल को चोड़ कर चले गए थे दोस्तो ये ती आज की कहानी और हाँ दोस्तो इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें हमेशा सोच समझ कर मुसीबत का सामना करना चाहिए और हाँ दोस्तो आज का सवाल ये है कि रानु चिडिया के बच्चों के बारे में चील को किसने बताया था अगर आपको पता है तो कॉमेंट वाक्स में लेकर जरूर बताए और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक और हाँ दोस्तो घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फॉन की स्क्रीन पर हो मिलती हो में आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्याबाद